Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं UPPSC RO ARO typing test और Allahabad high court RO ARO के टाइपिंग टेस्ट के विषय में। इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी दी जाएगी टाइपिंग से रिलेटेड, टाइपिंग फॉन्ट से रिलेटेड, कितने टाइम की आपकी टाइपिंग होती है उन सभी विषयों पर। साथ ही इसमें ये भी बात करेंगे क्या सभी को टाइपिंग देनी पड़ती है या सिर्फ जो कैंडिडेट क्वालिफाई करते हैं एग्ज़ाम सिर्फ उन्हीं को देना पड़ता है। तो इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, आप सभी को जान लेनी चाहिए। यदि आपने भी फॉर्म फिल किया है और Allahabad High court के लिए भी अगर आप फॉर्म फिल करने वाले हैं तो आपको ये वीडियो देखनी चाहिए, आपके लिए यूज़फुल होगी। आपके भी कोई डाउट होंगे तो आप बाद में पूछ सकते हैं, आपको कमेंट सेक्शन में या तो नेक्स्ट वीडियो में सारी चीज़ें कंप्लीट बता दी जाएंगी। आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं और एक एक करके हर एक चीज़ को देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे UPPSC RO और ARO के एग्ज़ाम को लेकर। आपको इसका सिलेबस पता होगा क्योंकि फॉर्म फिल हो रहे हैं तो आपको जाहिर सी बात है कि सिलेबस पता होगा। तो हम इसके थ्योरी सेक्शन की बात नहीं करेंगे, सिर्फ हम इसमें टाइपिंग की ही बात करने वाले हैं। तो आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि जो आपके ARO होते हैं, अभी सिर्फ बात हो रही है UPPSC RO और ARO की, इसको ही ध्यान रखेंगे। तो जो ARO की होती है, ARO में वही लोग जा सकते हैं जिनके पास डोएक से ओ लेवल का सर्टिफिकेट हो। साथ ही यदि आपके पास ओ लेवल नहीं है तो कोई अगर आपके पास डिप्लोमा होता है तो भी आप कर सकते हैं। इसकी अलग-अलग है कि कौन-कौन से हैं इक्वल, तो आप उसमें अप्लाई कर पाते हैं। और बात करें RO की तो इसमें कोई भी कंप्यूटर की डिग्री नहीं चाहती है। तो जो UPPSC RO और ARO होता है उसमें अगर टाइपिंग की हम बात करें तो जो आपका RO है इसमें कोई भी टाइपिंग नहीं होता है, जबकि ARO के लिए अगर है आप एलिजिबल तो आपकी टाइपिंग होगी। अब हम इसमें बात करें कि आपको कैसे पता चलेगा कि आप एलिजिबल हैं या नहीं हैं, क्योंकि इसके फॉर्म तो सिर्फ एक ही फिल होते हैं। जब आप फॉर्म भरते हैं तो आपको ऑप्शन आते हैं कि आपने मतलब RO और ARO दोनों पोस्ट के लिए अप्लाई किया, फॉर्म सिंगल फॉर्म देना होता है आपको। और साथ ही आपके जो एग्ज़ाम होते हैं वो भी सिंगल एग्ज़ाम होता है। सिंगल एग्ज़ाम का मतलब ये मत समझिएगा कि सिर्फ एक पेपर। सिंगल एग्ज़ाम का मेरा मतलब यहाँ पर ये है कि RO और ARO आप जब पेपर देने जाते हैं UPPSC का तो आपको जो पेपर होता है आपका फर्स्ट पेपर में आपको जीएस आती है और हिंदी आती है, ठीक है। तो हिंदी और जीएस जो आप देते हैं प्री का एग्ज़ाम वो RO और ARO के लिए सेम होगा, लेकिन इसकी कट ऑफ अलग-अलग जारी होती है सेम पेपर के लिए। जैसे मान लीजिए आपका एग्ज़ाम सपोज करिए ट्वेंटी अक्टूबर को है, ठीक है, तो आपके जो एग्ज़ाम हुए आपके आपको एक ही बार पेपर देना है, RO का भी और ARO का भी, ठीक। लेकिन जब उसकी मेरिट निकलती है तो RO की अपेक्षा ARO की कट ऑफ कम होती है। मतलब जहाँ पर 125 नंबर पे आरओ का प्री क्वालिफाई होगा। वहीं पे मान के चलिए कि 115 नंबर अगर आपके हैं तो एआरओ की कट ऑफ गई। और आपने पेपर दिया था, मान लीजिए आपके पास ओ लेवल है और आप उसमें फॉर्म अप्लाई किए हैं और आपने अपनी जो है योग्यता के अनुसार उसमें सारी चीज़ें टर्म्स कंडीशन को फिल किया है कि आपको टाइपिंग भी आती है और आपके पास ओ लेवल से रिलेटेड डिग्री भी है। तो अगर आपके मान लो 125 नंबर नहीं आते हैं तो आप आरओ के लिए तो एलिजिबल नहीं हैं, लेकिन एआरओ के लिए ज़रूर हैं, ठीक है। तो एआरओ के लिए उसी से आपकी मेरिट बनती है, फिर आप एआरओ के नेक्स्ट एग्ज़ाम को मतलब नेक्स्ट एग्ज़ाम या नेक्स्ट स्टेज कह सकते हैं, आप दे सकते हैं। बात करें आरओ की तो मैंने जैसा बताया कि यूपीपीएससी आरओ में कोई भी टाइपिंग नहीं होती, लेकिन आप जब फॉर्म भरते हैं तो आपको ऑप्शन पूछा जाता है कि आपको टाइपिंग आती है या नहीं। मान लीजिए अगर आपको नहीं आती है, आप नो ऑप्शन करते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको आती है तो येस नो या इंग्लिश टाइपिंग, हिंदी टाइपिंग या दोनों बोथ जो भी आता है आप कर सकते हैं। ये फॉर्म भरते समय आता है, सिर्फ आरओ के लिए भी आता है ये, तो उसका मतलब ये नहीं कि आरओ में आपको टाइपिंग करनी नहीं करनी होती। इसमें आपको प्री मेंस आपका होता है, जबकि इसकी बात करें एआरओ में टाइपिंग होगी आपकी, ठीक है। और आपको यहाँ पर साफ-साफ नोटिस में लिखा होता है हिंदी टाइपिंग आपको करनी आनी चाहिए कितनी, तो 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड मांगी जाती है एआरओ में। और इंग्लिश की अगर आपको जानकारी है, आप कर पाते हैं तो बहुत अच्छा है, आपको आगे चल के उसका वेटेज भी मिलता है, काफ़ी फ़ायदा होता है उससे लेकर। लेकिन जितने भी कैंडिडेट ओ लेवल सर्टिफिकेट है आपके पास या उसके समकक्ष हैं आप, और आप इसके लिए भी अप्लाई करते हैं आरओ के लिए, तो आपको टाइपिंग शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि आपकी जो टाइपिंग होती है वो हिंदी में होती है, इंग्लिश में टाइपिंग नहीं होगी एआरओ में, ध्यान रखिएगा। अगर अब हम यहाँ पे बात करें कि यहाँ पे हिंदी की अगर टाइपिंग होगी एआरओ में तो उसमें फॉन्ट क्या होगा, तो इसके विषय में जान लीजिए। अभी तक जितन जब भी एग्ज़ाम हुआ है यूपीपीएससी का, तो उसमें हिंदी हिंदी के लिए जो फॉन्ट कराया जाता था, मैंने यहाँ पे मेंशन किया है हिंदी और इंग्लिश, तो इसमें आपको किसका चाहिए, सिर्फ हिंदी के लिए चाहिए। हिंदी में भी दो फॉन्ट आपको पता होंगे, एक आपका क्या होता है मंगल इंस्क्रिप्ट होता है, आपका एक कुर्ती देव होती है। टेन और इलेवन दोनों होता है, उससे कोई फ़र्क नहीं होता, बस एक अक्षर का फ़र्क आता है, ठीक, उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक। तो आपको मंगल इंस्क्रिप्ट पे नहीं करना है, कुर्ती देव पे करना है। अब हम बात करें कि जो आपका एपीएस का आया था, आप कहेंगे उसमें तो दोनों चीज़ वैलिड हो गई है इस बार से, तो देखिए उसमें हुई है, लेकिन इसके लिए आपको नोटिस तो नहीं आई है ना, तो और उसमें है तो क्या, उसमें तो दोनों चीज़ें दी गई हैं, मंगल और कुर्ती देव दोनों हैं। तो मेरी आपको यही सलाह है कि जो लोग अभी टाइपिंग शुरू कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो सिर्फ वो कुर्ती देव पर ही टाइपिंग करें। बाई चांस अगर इन्होंने दो ऑप्शन दे भी दिए हिंदी के, तो मंगल और आपके कुर्ती देव दोनों मिलेगा, लेकिन ज़्यादातर चांसेस अभी तक तो सिर्फ कुर्ती देव पे होते आए हैं, तो आपको कुर्ती देव पर ही टाइपिंग करनी चाहिए, इसके लिए ध्यान रखिएगा। तो जितने भी कैंडिडेट ARO के लिए हैं, उम्मीद है उनको ये चीज़ समझ में आई होगी कि उनको फॉन्ट कौन सी करनी है, हिंदी में कुर्ती देव पे टाइपिंग करने शुरू कर देनी है। क्योंकि टाइपिंग देखिए पच्चीस वर्ड पर मिनट मांगा है, लेकिन आप thirty five word per minute कम से कम अपनी स्पीड को रखेंगे तब कर सकते हैं। अब बात करें ड्यूरेशन की, तो क्योंकि आपको वहाँ जो ड्यूरेशन मिलता है पाँच मिनट, पाँच मिनट में आपको कंप्लीट करना है एक सौ पच्चीस वर्ड, ठीक है। एक मिनट में कितना करना है, ट्वेंटी फाइव वर्ड पर मिनट, ठीक है, वर्ड पर मिनट कर लेना होता है टाइपिंग। तो आप समझ सकते हैं कि आपको टाइपिंग अभी से अगर आप शुरू करेंगे तभी करेंगे। अब हम बात करें कि कुछ कैंडिडेट अगर ऐसा सोच रहे होंगे कि पहले वो रिटर्न में क्वालिफाई होएंगे तब हम करेंगे, तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो भी ARO के कैंडिडेट होते हैं उन सभी लोगों को अगर आपने प्री क्वालिफाई कर लिया और आप फिर मेंस के लिए अगर आपका मतलब रिजल्ट, मतलब वो रिज़ल्ट आया हो ना आया हो, पेपर दिया है कि नहीं, ऑल कैंडिडेट जितने भी होंगे ARO के सभी को टाइपिंग देना होता है, ठीक है। 2021 में भी अगर आपको पता होगा, अगर कोई होंगे आपके साथ के, तो आपको पता होना चाहिए कि सभी को टाइपिंग देनी पड़ती है। इस वजह से मैं कह रही हूँ कि अपनी टाइपिंग शुरू कर दें अगर आपने इसमें अप्लाई किया है। टाइपिंग तो कंपलसरी है, क्योंकि आपके पेपर अच्छे हो गए, सब कुछ अच्छा हुआ, अगर टाइपिंग सही नहीं होती है तो प्रॉब्लम हो सकती है आपको। तो टाइपिंग शुरू करें। UPPSC RO और ARO में जो लोग फॉर्म भरे हैं, RO के लिए नहीं होगी टाइपिंग, लेकिन ARO के लिए कराई जाएगी टाइपिंग। समझ में आ गया होगा आपको इतनी सारी चीज़ें। अब हम बात कर लेते हैं ड्यूरेशन की बात किया, अब हम बात करें एक्यूरेसी की। हर जगह एक्यूरेसी भी मायने रखती है, जैसा कि मैंने अपने हर एक वीडियो में बताया है आपको टाइपिंग से रिलेटेड चीज़ों में कि एक्यूरेसी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ARO के लिए एक्यूरेसी की बात करें तो पाँच परसेंट की छूट होती है आपको, ठीक है। इससे ज़्यादा अगर आपकी गलतियाँ होती हैं तो आपके जो है सही वर्ड जो होते हैं, जैसे आप जब ऑब्जेक्टिव प्रश्न देते हैं, मतलब एग्ज़ाम देते हैं, तो आपके क्या होता है, अगर वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग है तो क्या होता है, चार गलत पर एक सही वाले का नंबर कट जाता है। तो ठीक इसी तरह से इसमें से भी आपके कटने लगेगा और कम हो जाएगी एक्यूरेसी भी, स्पीड भी, तो इस बात को याद रखेंगे। और 25 वर्ड पर मिनट है तो स्पीड उतनी ही मेंटेन होनी चाहिए एग्ज़ाम में, लेकिन अगर आप पहले कर रहे हैं, एग्ज़ाम के पहले रूम पे कर रहे हैं, इंस्टीट्यूट में कहीं कर रहे हो, तो आपकी कम से कम 35 प्लस होनी चाहिए। इतना आपको स्पीड बना लेना है, तब जाके वहाँ पर वो चीज़ मेंटेन होगी, क्योंकि आपको मात्र पाँच मिनट मिलता है। पाँच मिनट, और एक बात और बता दो, जो लोग टाइपिंग देते हैं वो अच्छे से इस चीज़ को समझते होंगे, जितने कम ड्यूरेशन की आपकी टाइपिंग होती है उतनी अच्छी होती है। अगर आपको पंद्रह मिनट की टाइपिंग दे दी जाए तो उतना मेंटेन करना, टाइमिंग को बैलेंस बनाना मुश्किल हो जाता है। पाँच मिनट दस मिनट की टाइपिंग बेस्ट होती है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, पाँच मिनट की ही आपकी टाइपिंग अभी तक होती आई है और उम्मीद है आगे भी होगी, 2023 वाली वैकेंसी जो अभी चल रही है उसके लिए। और इसमें आपको सारी चीज़ें मैंने बता दी कि आपको फॉन्ट क्या करना है, कैसे कर। अब बात करें इंग्लिश टाइपिंग की।
कुछ कैंडिडेट ऐसे भी हो सकते हैं जिनको ए आर ओ का दिए हों या ना दिए हों, उनको इंग्लिश और हिंदी दोनों आती होगी। तो अच्छी बात है आती है तो। और जिनको आ चुकी है, जो कर चुके हैं कुर्ती देव पे, वो इंग्लिश को भी करें। इंग्लिश आपकी पूछी नहीं जाएगी एग्ज़ाम में, मैं फिर से कह रही हूँ, एग्ज़ाम में आपको इंग्लिश नहीं करनी है, UPPSC की बात कर रहे हैं तो भी अगर आपकी प्रैक्टिस है तो अच्छी बात है। आप जैसे हिंदी टाइपिंग कर रहे हैं, आधे घंटे आपने थर्टी मिनट किए तो पाँच मिनट इंग्लिश कर लीजिए, तो ताकि आपकी उससे भी स्पीड थोड़ी सी बनी रहेगी। ये बात हो गई आपके UPPSC. हमने यहाँ पे दोनों क्यों मेंशन किया है, क्योंकि आपको पता है Allahabad High court का भी वैकेंसी कभी भी आ सकता है और आने वाले टाइम में इसका भी एग्ज़ाम देना है। जैसा कि इसमें आपने देखा कि इसमें अगर आपने प्री क्वालिफाई किया तो सभी को टाइपिंग देना मस्ट है। और Allahabad High court की बात करें तो इसके RO और ARO दोनों में टाइपिंग मस्ट होती है, ये बात यहाँ पे ध्यान रखिएगा। इसमें तो RO में नहीं होगी, इस सिर्फ ARO में होगी, लेकिन इसके दोनों में होती है टाइपिंग। और इसमें अच्छी बात यह है कि इसमें आपको हिंदी फॉन्ट में नहीं मतलब उलझना है, इसमें कोई इशू नहीं है, क्योंकि यहाँ सिर्फ आपको क्या करना है, इंग्लिश में टाइपिंग देनी होती है, ठीक है। जो Allahabad High court के ग्रुप सी की वैकेंसीज आती है, जो अभी पिछले दिनों हुई है कंप्लीट, ठीक है, उनकी ज्वाइनिंग भी हो गई, तो उसमें आपको दोनों मस्ट है, ठीक है। लेकिन इसमें RO हो या ARO हो, सब दोनों में क्या है, इंग्लिश टाइपिंग करनी होती है, ठीक, इतना बात याद रखेंगे। तो इसके लिए अगर आप इस पे प्रैक्टिस कर रहे हैं हिंदी तो करिए जैसा मैंने बताया। और अभी चूँकि इसकी वैकेंसी नहीं भी आई है तो आप इसको प्रैक्टिस में लाइए ताकि आपकी स्पीड एक मेंटेन हो जाए, ठीक। एक बार आप मेंटेन कर लेंगे स्पीड तो सारी चीज़ें क्लियर रहेंगी। तो Allahabad High court में तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। आपका इसमें सिंगल पेपर होता है, RO और ARO का सिर्फ एक एग्ज़ाम होता है। और इसकी खास बात यह है, RO का अलग आपको पेपर देना होगा, ARO का अलग पेपर देना होगा, फॉर्म भी दोनों के अलग भरने होंगे। इसी में एक पोस्ट और आती है, वो होती है CA की, कंप्यूटर असिस्टेंट की, इसकी भी फॉर्म, तीनों फॉर्म साथ में आते हैं, ठीक है। CA में सबसे कम पोस्ट होती है, RO ARO में ऊपर नीचे होते रहते हैं, लेकिन इस बार RO की वैकेंसी ज़्यादा देखने को मिलेगी ARO की अपेक्षा। और CA में आपको समझ लीजिए पंद्रह से कम ही रहती है, उससे ज़्यादा कभी नहीं आती है, ठीक। बाकी आप इसको समझ ही लीजिएगा, इस बार अच्छी खासी वैकेंसी RO में भी देखने को आपको मिल सकती है, तो उसके लिए प्रिपेयर रहेंगे। सेम सिलेबस होता है, इसमें RO और ARO की कट ऑफ अलग अलग जाती है और सेम टाइपिंग सेम डे पर होती है। पहले नहीं होता था, अभी जब नेक्स्ट ईयर एग्ज़ाम हुआ था, अभी प्रीवियस ईयर में एग्ज़ाम जो हुआ था RO और ARO Allahabad High court का, तो एनटीए, आपको पता है एनटीए ही मैक्सिमम एग्ज़ाम करा रही है, तो उम्मीद है इसी एजेंसी को मिलेगा टाइपिंग के लिए। तो इसमें जो होता है एग्ज़ाम और आपकी टाइपिंग दोनों एक साथ कराए गए थे प्रीवियस ईयर में, लेकिन बहुत ज़्यादा इशू हुए थे उसको लेकर और बहुत कोर्ट में ही कोर्ट का मैटर चल रहा था, ठीक है, काफ़ी करप्शन के मामले आए थे, सब कुछ को देखते हुए हो सकता है कि इस चीज़ को बदल दिया जाए, सेम डे ना कराया जाए, तो अभी नहीं कुछ कहा जा सकता। अगर सेम डे नहीं भी होता है तो Allahabad High court के जब भी एग्ज़ाम होते हैं उसके किसी भी प्रोसेस में समय नहीं लगता है, बहुत बड़ा कारण ना हुआ तो, ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे।
तो आप सभी लोग इंग्लिश में भी टाइपिंग शुरू कर दें। अगर इसका फॉर्म आपके नवंबर में आ जाने की पूरी उम्मीद है Allahabad High court का, तो आपके दिसंबर लास्ट या जनवरी फ़र्स्ट वीक में एग्ज़ाम कंप्लीट हो जाएँगे और जो कैंडिडेट क्वालिफाई होंगे तो अगर उनका टाइपिंग सेम डेट पे हो गया तो टाइपिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर टाइपिंग नहीं होगा, बाद में होता है, तब जाके आपको पंद्रह से बीस दिन में टाइपिंग भी हो जाती है। तो उम्मीद यही रखिए कि दोनों साथ में होगा, क्योंकि प्रीवियस ईयर में चेंज हुआ था। पहले कभी ऐसा नहीं होता था, लेकिन अब होता है। और एक चीज़ और आपको बता दूँ, आपको शायद ये भी जानना होगा कि पेपर पे होगी टाइपिंग, मतलब ऑनलाइन ऑफलाइन, उसकी भी झंझट नहीं है। आपको ऑन स्क्रीन मिलेगी टाइपिंग, ऐसे लिखा रहता, ऊपर आपके लिखे हुए वर्ड आएँगे, आपको देख के टाइपिंग करनी है। और आपको बता दूँ, जब भी आप कोई भी टाइपिंग देने जाएँ तो आपको समय से पहले ही आपको सिस्टम अवेलेबल करा दिया जाता है। आप क्लासरूम में अपने पहले से बैठते हैं तो अपने सिस्टम को अच्छे से बखूबी चेक कर लें, कीबोर्ड्स को सब कुछ की सही कीज़ चल रहे हैं कि नहीं। लेकिन आपको सिस्टम पे कई जगह पे डेमो भी मिल जाता है देने को तुरंत, कहीं पे नहीं मिलता है, ठीक है। अगर नहीं भी मिलता है तो भी आप टाइपिंग जब करते हैं तो आपकी एक हैबिट हो जाती है कि आप समझ पाएँ कि कीज़ सही चल रहे हैं कि नहीं, तो कीबोर्ड को टच करके देखें कि सही है नहीं, आप उसे चेंज करा सकते हैं। लेकिन एग्ज़ाम शुरू हो गया तो कुछ नहीं कर सकते, तो ध्यान रखें इसको चेंज करा लीजिएगा अगर ऐसा जब भी कोई भी एग्ज़ाम आप टाइपिंग का दे रहे हैं। वैसे पहले ऐसा होता था, लेकिन अब मैक्सिमम एग्ज़ाम जहाँ कहीं भी होते हैं एकदम नए ही आपको मैक्सिमम कीबोर्ड देखने को मिलते हैं, कीबोर्ड में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है अब, ठीक है। तो और ये भी ध्यान रखिएगा कि, कि टाइपिंग जब भी करें एक रूल्स होते हैं उसके, उसी कंडीशन में शुरू करें, किसी भी तरीके से टाइपिंग शुरू ना करें। क्योंकि जब मान लीजिए कोई सॉफ्ट कीबोर्ड है, सॉफ्ट कीबोर्ड का मतलब है नया आप कीबोर्ड ख़रीद के लाइए और ऐसा कीबोर्ड जो कि तीन चार साल पहले से चल रहा है उसको, तो उसके की और नए वाले कीज़ में बहुत अंतर होता है। एक बार बटन प्रेस करने पे एक ही लेटर रिपीट हो जाता है। और कई ऐसे कीबोर्ड होते हैं दो बार टच करेंगे तो भी रिपीट नहीं होता, ठीक है। तो इसको ध्यान रखेंगे, अपने फिंगर का वेट कितना क्या करना है, किस तरीके से फिंगर किस वर्ड पे जाने हैं, किस लेटर पे रखना है, इन सब का खास ध्यान रखें। शुरुआत के एक हफ्ते अपने सिर्फ लर्निंग में दीजिए तो स्पीड धीरे धीरे ऑटोमेटिक बढ़ेगी और एक्यूरेसी भी आपकी मेंटेन रहेगी। ये सारी चीज़ें रहीं Allahabad High court और UPPSC RO और ARO के टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड। उम्मीद है आपको इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आई होगी, मैंने हर एक चीज़ बताने की पूरी कोशिश की है। इसके बाद भी अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, किसी भी एग्ज़ाम को लेकर आपको डाउट है तो वो भी आप पूछ सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ आपको इतनी ही जानकारी देनी थी। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। टेक केयर, जय हिंद।